इसमें अब तक मैंने 34 पार्ट तक कम्प्लेट कर दिया था दोस्तों आज हम लोग 35 से करेंगे और मैं ये प्लेटफर्म का स्रीच चल रहा था जिसमें मैं जी भी ग्यान करा रहा हूं और दोस्तों इसके बाकी के पार्ट को आपको देखना है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाएए और आपके सारे पार्ट आपको मिल जाएंगे मूल जिसे जड़ भी बोला जाता है मूल का जल अवसोशन में सम्बंद भाग है यानि कि जड़ में ऐसा कौन सा भाग है जो पानी को अवसोशित करता है तो दोस्तों ये है मूल रोमो का छेत्र निमलिखित में से पोलियो किसकी कारण होता है कवक, बाइरस, किरीमी या फिर बैक्टिरिया तो दोस्तों पोलियो एक बाइरस जनित रोग होता है एलिसा टेस्ट की सुरोग की पहचान के लिए किया जाता है तो दोस्तों ये कई बार कोचन एकजाम में आ चुके हैं तो एलिसा जाच किया जाता है एट्स के लिए निमलिकित में इसे काउन सा बलट गुरूप सर्ब गराही है यानि कि लेने वाला एकसेप्टर है तो दोस्तों ये है एबी अगर दोस्तों बलट गुरूप जो ओ होता है आपका सर्ब दाता होता है यानि कि ये किसी को भी बलट दे सकता है इसके बारे में पिछले टॉपिक में इसे डिटेल से बताया था अगर आप चाहें तो उस वीडियो को जाके देखें तो आपको सारी बात पता चल जाएगा अगर दोस्तो एक बाता और पता देते हैं कि बलट गुरूप का खोज किस ने किया था तो दोस्तो बलट गुरूप का खोज किया था लैंड अस्टीनर ने और कब किया था तो ये किये थे उनाईस सोईस्वी में किन तीन तत्वों का उप्योग रसाइनिक उर्बरकों में सर्वधिक होता है तो दोस्तों ये होता है नाइट्रोजन, पोटाइसियम, एवंफासपोरस हमारे सरीर में कैलसियम की अवस्थक तक क्यों परती है दोस्तों कैलसियम से हमारे हडियों का विकास होता है बलेट कैंसर को और किस नाम से जाना जाता है तो दोस्तों बलेट कैंसर को ये कोचन पिछले पार्ट में भी आया था इसलिए दोस्तों काते हैं कि आपको पिछले पार्ट को देखना चाहिए ताकि कोचन बार-बार रिपीट होने से आपके दिमाग में असानी से सेट हो जाएगा तो दोस्तों बलेट कैंसर को लिकेमिया भी कहा जाता है ओंको जोन किस से संबंदित है तो दोस्तों ओंको जीन करक रोग से संबंदित है डियने को किसने अंता पात्र में बनाया है तो दोस्तों ये है डियने को बनाया गया था एड़बर जेनर के दोरा तिवरुता एबम परायुक्ता के अधार पर निमलिखित में से कौन सा करक रोग उत्पन कर सकता है तथा उसका उपचार भी कर सकता है तो दोस्तो ये है परवैगनिक किरने के दोरा इनका उपचार किया जा सकता है एक स्वस्त मानव शरीर में रक्त कितना लिटर तक हो सकता है यानि कि बलड की बात की गए तो दोस्तो एक स्वस्त मानुस में 5-6 लिटर बलड होता है एंसर हो जाएगा ए नमबर टाइफायट तथा कौलरा दोस्तो ये बिमारी है ये किसकी कारण होता है तो दोस्तो ताइफाइट साथ कॉर्णा एक जल दूसित रोग है यानि कि दूसित पाने से होता है याकरित एवा मास्पेसियों में उर्जा किस रूप में जमा होती है जिवानु का खोज किस ने किया था ये कोचन मैंने कई बार बताया है दोस्तो अगर आप मेरे वीडियो को देखते हैं तो आपको पता होगा कि दोस्तो जिवानु का खोज लेवेन हौक ने किया था इनका पूरा नाम एंटान भान लिवन हॉक है और विशानू का खोज इवनो वसकी ने किया था कोचन है जीवों में अत्यदिक बिवित्ता का कारण क्या होता है तो जीवों में अत्यदिक बिवित्ता का कारण होता है अनुकूलन option A number हो जाएगा कीट सनबर्धन किसे कहा जाता है तो दोस्तों कीटों के बिर्धी करने के विज्ञान को ही कीट सनबर्धन बोला जाता है सबसे छोटा जीब जो सोयं विकास से वों परजिनन करने में समर्थ है वो कौन है विसानू जिवानू माइको पलाजमा या फिर बैक्टिरियो फेज तो दोस्तो ये है माइको पलाजमा ऐसे भी पूछा जाता है डायरेक के सबसे छोटा जीब काउंसा है तो माइको पलाजमा ही होगा हारे रंग का पदार्थ जो पाउधे में परकास संसलेशन करता है वह क्या है तो दोस्तों आपको पता है कि हारे पाउधे में जो भी पाया जाता है परकास संसलेशन के लिए कलोरोफिल जिमेवार होता है सुचका छी कोप मनुस्यों में परकोप किस बिटामिन की कमी से होता है यह सुखा रोग की बारा में कहा गया है दोस्तों जिसे रिकेट से नामक रोग कते हैं तो यह बिटामिन डी की कमी से होता है प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है तो आपको पता होगा कि प्रोटिन की कमी से मरासमस एवम क्वासी ओर कर रोग होता है जिसे हम हिंदे में बालच्छाई भी बोलते हैं यहीं कि answer हो जाएगा A number शरीर के किस अंकी खरावी से मधुमे रोग हो सकता है तो दोस्तो यह होता है पैन किरिया जिसे हम लोग अगनासाय बोलते हैं इसी के खरावी होने के कारण मधुमे रोग होता है इबोला क्या है तो दोस्तो इबोला एक परकार का बायरस होता है जो सबसे पहले अफरीका में देखा गया है और ये किस से होता है तो दोस्तो इबोला चमगादल में पाया जाता है घेंगा रोग आयोडिन के कमी से होता है ये कोचन डारेक्ट पुछते हैं दोस्तो कि घेंगा रोग किस के कमी से होता है तो आप आयोडिन को टिक किजेगा तो यह पूछा गया है घेंगा रोग आयोडिन के कमी से होता है या निम्न में से किस छेत्र में ब्यापत हो सकता है तो दोस्तो यह होता है पहाडी छेत्र में हमारे सरीर में बिटामिन A कहां पे संचीत होता है तो दोस्तो हमारे सरीर में बिटामिन A या क्रित में पाय जाता है मादा क्यूलेक्स नामक मच्छर से कौन सा रोग होता है दोस्तो तो मादा क्यूलेक्स मच्छर से मलेरिया नामक रोग होता है थोराइड गरंथी का अस्तान कहा है तो थोराइड गरंथी आपका गला में हुता है आयोडिन टेस्ट का परियोग किसकी उपस्तिती जाचने के लिए किया जाता है तो दोस्तो आयोडिन टेस्ट का परियोग किया जाता है कार्बोहाइट्रिट को जाचने के लिए निमलिकित में से कौन सा एक कोश्किय जीव का उधारन है, तो दोस्तों, पुरोडो जोवा एक कोश्किय जीव है प्राचिन काल के जनवरो यानि कि सबसे पुराना जनवरो पौधो एवो अन जीवो के संरचित और सेसो या चीनों के अध्यन को अध्यन के बिग्यान को क्या कहा जाता है तो दोस्तो प्राचिन काल के जन्वरों को या फिर पौधों पेड़ पौधों को पता लगाने के लिए जीवास में भिज्ञान बोला जाता है जिसे इंगलिस में हम लोग पौली ओंटो लौजी बोलते हैं पच्छियों के अध्यन को क्या बोलते हैं तो दोस्तो पच्छियों के अध्यन को बोला जाता है और निथो लोग जी बिटामिन एक की कमी से कौन सा रोग होता है तो दोस्तो ये एजी कोचन है बहुत बार आते रहते हैं एकजाम में तो यह बिटामिन A की कमी से आपका रतांदी रोग होता है और बिटामिन B1 की कमी से बेरी-बेरी रोग होता है पोलियो की टीके की खुज किस ने किया तो दोस्तों पोलियो की टीका की खुज जॉन सालक ने किया था दोस्तों अभी ही इसी चेप्टर में पिछले कोचन में आया था कि पोलियो किसकी कारण होता है तो दोस्तों ये बाइरस के कारण होता है मैंने बताया था ये भी कोचन इंपोर्टेंट है आप इसे ध्यान में रखेगा डौल्फिन के समो को क्या का जाता है तो दोस्तो डौल्फिन के समो को हम लोग पावड बोलते हैं जीवन की मुलभूत इकाई को क्या का जाता है तो दोस्तो जीवन की मुलभूत इकाई को सेल बोलते हैं जिसे हिंदी में कोशिका बोला जाता है दोस्तो कोशिका से रिलेटर मैंने सारे कोचन को achievement book में करवाया था कोशिका के नाम से एक chapter बना हुआ है जिसे मैंने दो पार्ट में लेके आया था क्योंकि इसमें कोचन जाता थे और दोस्तो कोशिका से रिलेटर मैंने कुछ basic information के बारे में भी बताया था अगर आप चाये तो वो जाके पले लिष्ट में जाके देख सकते हैं और उसके सारे कोचन important है क्योंकि exam में आते रहते हैं मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी कौन सी है तो दोस्तो मानव सरीर में सबसे छोटी हड़ी को बोलते अश्टेपिज और ये कहां पर पाये जाता है तो दोस्तों ये कान की हड़ी होती है अटीबिया नमक हड़ी आपका पैर में पाये जाता है आपको एक बात और धियान में रखना है कि सरीर के सबसे लंबी या फिर बड़ी हड़ी कौन सी है तो दोस्तो वो है फीमर और ये कहां पाय जाता है तो ये जांग की हड़ी है एक बात आओ मैं इसमें बता देता हूँ क्योंकि एकजाम में आते हैं हड़ियों के अध्यों को क्या कहा जाता है तो दोस्तो हड़ियों के अध्यों को अस्टियोलोजी बोलते है पीछे की और उड़ने वाला एक मात्र पच्छी कौन सा है तो दोस्तो ए है हमिंग बर्ड और इससे रेल्टेड एक और कोचन बनते है कि बीस में सबसे छोटा पच्छी कौन सा है तो दोस्तो आप इसी को टिक किजिएगा दोनों का एंसर एक ही होगा आक्टोपस के खुन का रंग कैसा होता है तो दोस्तो इसके खुन का रंग होता है नेला बर्तमान में हमारे द्वारा उप्योग किये जाने वाले रसाइनिक पर्तिकों की उप्योग बिधी किसने त्यार की थी तो दोस्तो ये किये थे बर्जिलियस ने सबसे वड़ा अस्तन पाई कौन सा है तो दोस्तों ये तो पता होगए आपको कि सबसे वड़ा अस्तन पाई आपका होता बुलू वेल कि परस्थित के तंत्र जिसे बोलते हैं हम लोग एको सिस्टम कि संकलवना کو किसन परिभासित किया था तो ये थे आर्थर ट्रांसले बिकास का सिधान किस ने दिया तो दोस्तो बिकास का सिधान दिया था चार्ल्स डर्विन ने अगला प्रस्न है पाउदे का कौन सा हिस्सा पानी और खनीच के परिवहन को सच्छम करता है तो दोस्तो पानी एक जगा से दुसरे जगा पेर पौदे में जायलम के द्वारा ले जाया जाता है हवा के परागन को जिसे पॉलिनेशन बोलते हैं हवा के परागन को क्या कहा जाता है तो दोस्तो हवा के परागन को एनीमो फिली बोलते हैं मानव शरीर का एक मात्र अंग वो कौन सा है जो पुना बिक्सित हो सकता है तो दोस्तों वो है याकृत जिसे हम लोग लीवर बोलते हैं या फिर जिगर बोलते हैं याकरित से रिलेटन मैं कुछ आपको फैक्ट बता रहा हूं हमेशा रिविजन में कराते रहता हूं दोस्तों इसकी बज़न की बात करें तो 1.5 kg तक होता है और पीत का निर्मान आपका याकरित में होता है लेकिन पीत जाके जमा होता है पितासे में और दोस्तों अगला शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है तो दोस्तों आप टिक कीजेगा याकरित को यानि कि सरीर का सबसे बड़ा अंग याकरित ही होता है मानव सरीर में लेंगर हैंस के आइलेट कहां पाए जाते हैं तो दोस्तों यह पाए जाते हैं अगनासे में इन में से किस योगदान के लिए एडवर जेनर परसीद है तो दोस्तों ये टीका के लिए परसीद है और दोस्तों इन्हों ने एडवर जेनर ने सबसे पहले टीका को जो तियार किये थे बो था चेचक का टीका टमाटर किसके अंतरगत आता है तो दोस्तों टमाटर जो है आपका फल के अंतरगत आता है और एक कोचन इसे आओर बनता है टमाटर लाल क्यों होता है तो दोस्तों टमाटर होता है लाइको पीन परिजिंट होता है उसमें जिसके करण टमाटर लाल दिखता है DPT vaccine में P का क्या मतलब होता है तो दोस्तों DPT का मैं आपको पूरा detail बता देता हूँ DPT, D का मतलब हो गया आपका diptheria और P का मतलब आपका हो गया partulis और last में आपका T पुछा गया है तो दोस्तों T का मतलब होता है tetanus तो आपको चन में P के बारे में पुछा गया है तो मैं आपको अभी बताया था दोस्तों के D का मतलब होता है diptheria और P का मतलब होता है partulis और T हो गया आपका tetanus तो आप B को tick कर सकते है इन चारों option में परकंद का उधारन कौन सा है तो दोस्तों अधरक परकंद का एक उधारन है निमलिखित में से कौन एक परमुख मनो बैग्यानिक थे तो दोस्तों सिगमंड फ्राइड एक परमुख मनो बैग्यानिक थे यनिक इंसर भुजागा C नमबर निमलिखित में से किसके अधिक्तम पैर होते है तो दोस्तो अधिक्तम पैर पाया जाता है सा अस्त्रपाद में लीमर क्या है तो दोस्तो लीमर एक परकार का जानबर है जो आपका पाया जाता है मेडा गासकर में लीमर एक परकार का जानबर होता है जो आपको पाया जाता है मेडा गासकर में इंसर डिनमबर होगा और यह आज का लाश्ट कोचन होगा और बाकी का कोचन हम अगले पार्ट में लेके आएंगे निम्लिखित मेंसे कौन से प्रकिरिय कार। डाय औक्साइड जो से हम लोग सीओ टू से दिनोट करते हैं रसा निक सुत्र होता है निम्लिखित में से कौन सी परकिरिया कार्बन डाय ऑक्साइड के वातापरन को हटाती है तो दोस्तों यह परकास संसलेशन जिसे इंगलिस में फोटो सिंथेसिस बोला जाता है